अगली खबर फरीदाबाद से है। फरीदाबाद की बल्लबगढ़ अनाज मंडी में किसानों को लिफ्टिंग की परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। अब तक करीब बीस हजार कट्टों की ही लिफ्टिंग यहां पर हुई है और मंडी में दो लाख के करीब गेहूं के कट्टे अभी भी पड़े हुए हैं। ऐसे में किसानों को उनके बेचे गए अनाज की राशि का भुगतान भी नहीं हो पा रहा है। आड़तियों की माने तो सरकार के नियमों के मुताबिक जब मंडी से अनाज की लिफ्टिंग हो जाती है उसके बाद किसानों की पेमेंट होती है, लेकिन जब मंडी से ही अनाज के कट्टों की लिफ्टिंग नहीं हो पा रही तो किसानों को भी उनकी पेमेंट नहीं मिल पा रही। उन्होंने इसका जिम्मेदार ट्रांसपोर्टर्स को ठहराया है। उन्होंने बताया कि ट्रांसपोर्टर्स के पास पर्याप्त मात्रा में अनाज ढोने के वाहन ही नहीं है, लेकिन ट्रांसपोर्टरों के द्वारा अपनी पहुंच से ज्यादा काम लिया जा रहा है।
दो तारीख से ही अनाज लेके आए हुए हैं और वही पेमेंट की तो सबसे ज़्यादा परेशानी हुई है, पैसा नहीं मिल पा रहे और ये समझ में नहीं आ रहा पैसा क्यों नहीं मिल रहा। सरकार कहती है सत्तर घंटे में पैसे आ जाएंगे, लेकिन वो पैसे की ही समस्या चली हुई है सबसे ज़्यादा। आड़ती आड़ती से बात करते हैं, वो कहते हैं जी हमारे पास हम क्या करें, अभी आगे से गवर्नमेंट माल नहीं उठा रही।
इसमें तो मेनली तो जो ट्रांसपोर्टर है उसकी गलती है, वो माल नहीं उठा पा रहा है। ये लोग कई कई मंडियों में ठेके ले लेते हैं, गाड़ियाँ इनके पास होती नहीं है। फिर अब गाड़ी वाले आते हैं, वो पैसे मांगते हैं आड़तियों से, आड़ती कहाँ से पैसे देगा? वो एक एक गाड़ी के पाँच पाँच सौ छः छः सौ रुपये मांगते हैं। ट्रांसपोर्टर के पास गाड़ियाँ लिमिटेड हैं। अब सीजन में काम इतना होता है, गाड़ियाँ उनके पास अवेलेबल होती नहीं है। तो सरकार को चाहिए कि भाई देखे कि इसके पास गाड़ियाँ अवेलेबल हैं या नहीं है।